हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सब कापके अपने चैनल पेद एकेडमी में इस वीडियो में हम ओवर 350 कोमनली यूज़ बर्प्स के वारे में बात करेंगे इस वीडियो में हम आपको बर्प की फर्स्ट फॉर्म, सेकेंड फॉर्म और थर्ट फॉर्म डिस्कॉस करेंगे अगर आप ये वीडियो एंड तक देखते हैं तो आपको बर्प की फर्स फॉर्म, सेकेंड फॉर्म, थर्ट फॉर्म याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिपिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे तो चली जान लेते तो सबसे पहले हम बात करते हैं बर्व होती क्या है तो बर्व मींस होता है क्रिया क्रिया मींस जो कार हो रहा होता है या फिर हम बोलें की एक्सन कोई भी सेंटेंस है उसमें जो कार हो रहा होता है उसमें जो एक्सन हो रहा होता है वो हमारी क्रिया होती ह हैं एक तो regular और दूसरी इर्रेगुलर तो regular बर्व होती हैं अगर उनकी हम base form में ED8 कर दें जो हमारी base form होगी बर्व की उसमें अगर हम ED8 कर दें तो भो ही हमारी second और third form हो जाती है तो regular बर्व में सिर्फ आपको base form याद करना है उसमें ed लगाने के बाद आपकी second और third form हो जाएगी तो ये आपको याद करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी regular बर्ब में next आपकी irregular बर्ब तो irregular बर्ब वो होती है बे बर्ब जिनकी तीनों form अलग अलग होती है base form, second form और third form different different होती है वो हमारी irregular बर्ब होती है तो चलिए सबसे पहले हम discuss करेंगे irregular बर्ब के बारे में इनकी बर्ब एलग झालग होती है झाल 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 झाल